मेरे यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है आज फिर मैं एक नए टोपिक के साथ फिर हाजिर हूँ ये टोपिक है रजेश खना के सूपर स्टार बनने और उनके डलने के बाद कैसे रजेश खना मयूसियों में चले गए फिर उसके बाद एक डिरेक्टर उनके पास उन्होंने बहुत कोशिश की रजेश खना को वापस सूपर स्टार का दरजा देने की एटी टू के बाद ऐसा लगने लगा था रजेश खना फिर उचाईयों में आगे हैं ये देख के अमिता बचन भी उस समय के सूपर स्टार को डर लगने लगा था मैं इसके बारे में और ज़्यादा बताऊं क्या था ये पूरा किसा तब तक किर्पिया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन की गैंटी बजाना भी बिल्कूल ना भूले 70 के दोर में जब रजेश खन्ना सूपर स्टार थे तो उनके पास डिरेक्टर परड्यूसरों की लाइन लगी हुई थी हर कोई रजेश खन्ना को फिल्मों में लेना चाहता था लेकिन 70 के डलते डलते 80 के आते आते वो लाइन अमिता बचन, दर्मेंदर, मिथुन चकरवती, रिशी कपूर, शशी कपूर की तरफ चली गई थी रजेश खन्ना अब अकेले थे, उनके पास फिल्मों की ओफरानी तो बंद हो चुकी थी, लोग उनका हाल चाल भी पूछने नहीं आते थे इतने में सावन कमार जो की कभी रजेश खन्ना से टाइम मांगते थे ताकि वो रजेश खन्ना को फिल्म में ले सके रजेश खन्ना इतने बीजी होते थे, उनकी फिल्म नहीं कर सके, इतना ही नहीं, रजेश खन्ना की स्टारडम को देखते हुए सावन कमार हिम्मत ही नहीं करते थे ताकि वो रजेश खना को फिलम में ले सके लेकिन 1982 में रजेश खना को सावन कमार ने फोन किया मिल्ले की इजाजत मांगी रजेश खना ने बोला आईए सावन कमार ने पूछा कितने बजे रजेश खना ने बोला जब मरजी आईए मैं गर में ही होता हूँ रजेश खन्ना के पास सावन कुमार के उन्होंने अपनी एक कहानी की स्क्रिप्ट उनको बताई फिलम का नाम था सोतन रजेश खन्ना को ये स्क्रिप्ट बहुत अची लगी लेकिन रजेश खन्ना ने बोला आज कल तो मुझे कोई हाल भी नहीं पूछने आता आप मेरे पास इतनी बड़ी फिलम लेकि आया हैं सावन कमार ने बोला वो आपके बहुत बड़े फैन हैं बहुत सालों से सोच रहे थे आपके साथ फिलम बनाने के लिए अगर आपको पास टाइम हो तो हम ये फिलम बना सकते हैं रजेश खना ने डाइरी निकाली उसके सामने रख दी बोला कहीं भी लिख दो मैं तियार हूँ मेरे पास इस समय टाइम ही टाइम है मेरी डाइरी पूरी खाली है कोई शुटिंग नहीं कर रहा एक दम फ्री सावन कमार ने फिलम बनाए सोतन जिसमें रजेश खना टीना मुनीम और पदमनी कोला पूरी ने सोतन फिलम में सोतन का किरदार किया फिल्म के गाने लिए किशोर कुमार से वो पुरानी जोडी जब किशोर कुमार को पता चला रजेश खना इस फिल्म में है उन्होंने इस फिल्म के गानों के लिए कोई फीस नहीं ली और ऐसा ही हुआ ये गाने भी इस फिल्म में सूपर डूपर हिट रहे इसमें से एक गाना शायद मेरी शादी का ख्याल दिल में आया है इसलिए मम्मी ने मेरी तुझे चाई पे बुलाया है ये फिल्म का गाना आज भी लोग गुन गनाते हैं रजेश खना जैसे ही शूटिंग के लिए बाहर आए एक और डिरेक्टर मोहन कमार ने फिल्म में रजेश खना को अप्रोच किया फिल्म थी अवतार ये फिल्म की स्टोरी उन्होंने रजेश खना को सुनाई इसमें रजेश खना को बाप का रोल अदा करना था क्योंकि रजेश खन्ना एकदम खाली थे उनको एक सोतन फिलम ही मिली थी उन्होंने इस फिलम को भी हां कर दी उन्होंने अवतार और सोतन फिलम की शूटिंग शुरू कर दी दोनों फिलमें बनी लेकिन अवतार फिलम पहले रिलीज हुई ये फिलम सूपर हिट रही उसके बाद जून में सोतन फिलम रिलीज हुई ये भी फिलम सूपर हिट रही रजेश खना की एक्टिंग इन दोनों फिलमों में देखने लाइक थी फिलमी गलियारों में एक बार फिर ये खबर फैल गई की रजेश खना फिर सूपर स्टार परने की ओर है ये बात अमिता बचन ने भी मैग्जिनों और अखबारों में देखी उसके बाद अगर तुम ना होते और मकसद फिलम ये दोनों फिलमें भी हिट रही और ये कची पकी मोहर लग गई की अब रजेश खना अपनी सूपर स्टार की कुरसी वापस ले लेंगे मीडिया रपोर्ट की माने तो अमिता बचन भी उस समय गबरा चुके थे उनको भी अपनी सूपर स्टार की कुरसी का डर्क सताने लगा था लेकिन दोस्तों कहते हैं कि किस्मत जिसके साथ होती है कुरसी भी उसके पास होती है उसके बाद रजेश खना की फिलमें इतना कमाल नहीं दिखा सकी जबकि अमिता बचन अपनी खिट फिलमें देते जा रहे थे रजेश खनात ने तो रीबॉंस किया लेकिन वो इसको फिर मंटे नहीं कर सके मैं एक नए किसे के साथ दोस्तों फिर आऊंगा तब तक किरपिया ये बताएं आपको रजेश खना और अमिता ब बिलकुल ना बूले